बॉलिवुड की जहासी की रानी ने किया इसराइल का समर्थन हमास को कहा रावन मगर रावन दहन पर तीर भी धंग से नहीं चला पाई मैं रफीक कामदार इंदोस्तानी रिपोटर में आपका स्वागत है बॉलिवुड की फिल्म अभिनेतरी कंगना रानावत अब इनके बारे में इनकी विचारधारा के बारे में बताने की ज्यादा आवशकतानी कंगना राइट विंगर है और हिंदू राश्र की समर्थक है तो हाली में कंगना रानावत जिनके भी फिल्म आ रही है तेजस जग़ जग़ वो इसका प्रमोशन कर रही है जिसमें उन्हें एक पाइलट की भूमी कानी बाई है तो बॉलीवड की जहासी की रानी तेजस में पाइलट आपको नज़र आईगी और इस जहासी की रानी ने जाकर के हाली में दिल्ली में इसराइल के एमबेसेडर है नाओर गिलाउन नाओर के लॉन से मुलाकात की और इस मुलाकात में इसराइल के साथ साथ हमारा पूरा समर्थन है हमारा दिन इसराइल के लिए रो रहा है अपने ट्विटर अकाउंट पर इस मुलाकात को कंगना रानावत ने शेयर भी किया है और इस मुलाकात में हमास को रावन धेराया है और हमास की कारवाईयों को आतंकी कारवाईयां बताते हुए इसराइल को अपना पूरा समर्थन उन्होंने जताया है। तीन तीन बार कोशिशे करने के बावजूद कंगना रानावत ढंक से रावन दहन नहीं कर पाई तीर नहीं चला पाई। तो कंगना रानावत फिर एक बार अपने फिल्म के प्रमोशन को लेकर और तेजस की कामियाभी को और उसकी सवलता को लेकर सख्रिय नजर आ रही है। और बताया जा रहा है कि ये तमाम हथखंडे जो है एक फिल्म को कामियाभ करने के लिए ही अपनाई जा रहे है। कि ये जरुड़ करें इस कि अपने आपके लिए हाज जूस जोस अ़जर दिन उन नचिज तन already चूस के लिए कि अनरे नचिजय वे ये वे ये इसके लिए जिन नचिए वे लिए नच्राग्वन है है। on the whole globe which is primarily dominated by Christian countries more than 85 more so I think what you guys are fighting for is rightfully yours and I think we as a Hindu nation we stand with Israel's cause so I really appreciate it because when I hear you I know that it's coming from deep understanding of the history and everything you know all in all in all in the world are 50 million Jews I don't know 100th of the number of Muslims for example there are about 50 countries that define themselves as Muslims and there is a very tiny country that is 150 times goes into India 150 times not even of the size of Manipur it's a tiny country that we are trying to keep and what happened here by the way Saturday, October 7 it was not Hamas, it was ISIS so I always say we went to sleep the night before with Hamas as our neighbor, woke up with ISIS I mean, these atrocities of murder of full families, burning them torturing them, decapitating people children, cutting limbs the stories there, rape, the stories are really unbearable and we will have to take action we are really emotional about the support we get here in India because, you know, I've been a veteran diplomat, third-time ambassador I've been in many... I'm a veteran, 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 I'm a कि तो इंग नहाएं! झाल, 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 झाल